हेलो एवरीवन, आज हम क्लास फोर्थ की इंग्लिश के बुक के यूनिट नंबर सिक्स से एक चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, the scholar's mother tongue. So चलिए हम शुरू करते हैं चैप्टर को। A learned pandit once visited at the court of Akbar. तो आपको अकबर बीरबल तो पता ही होंगे ना, अकबर राजा थे और बीरबल उनके मंत्री थे। तो अकबर जो राजा थे ना, उनके महल में, उनके राजमहल में एक पंडित आते हैं। पंडित आपको पता है ना, साधु लोगों को हम पंडित बोलते हैं। तो पंडित आते हैं और फिर he told the kings and courtiers that he had mastery over many uh, different languages. तो अब जो पंडित होते हैं वो सभी लोगों को बताते हैं, मंत्रियों को बताते हैं और राजा को बताते हैं कि उन्हें दुनिया में जितनी भी लैंग्वेज है ना, मतलब बहुत सारी लैंग्वेज आती है उन्हें बोलना। उन्होंने मास्टर हैं वो, मास्टर का मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं सारी लैंग्वेजेस को बोलने के लिए। The pandit could speak many languages fluently. और वो बोलते हैं कि मैं जो मैं हूँ और मैं ना सारी जो भाषाएं हैं पूरी उन सबको बहुत जल्दी जल्दी बोल सकता हूँ, मुझे इतनी अच्छी तरीके से सारी भाषाएं आती हैं, ऐसा पंडित बोलते हैं सब लोगों को। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. तो अब पंडित कहते हैं कि मैं इतना जल्दी बोल सकता हूँ कि कोई ढूंढ ही नहीं पाएगा कि मेरी मदर टंग कौन सी है। अब बच्चों मदर टंग का क्या मतलब होता है? मातृभाषा। मदर टंग को हम मातृभाषा बोलते हैं। ऐसी भाषा जो कि हमने बचपन से सीखी हो। जैसे हम लोगों ने बचपन से हिंदी पढ़ी है ना और सीखी है, तो हम हिंदी जल्दी जल्दी बोल पाते हैं। कई बच्चों ने इंग्लिश सीखी होगी, है ना। ऐसे सारे बहुत सारे लोग हैं दुनिया में जिनकी मातृभाषा अलग अलग होती हैं। मराठी, बहुत सारी भाषाएं हैं जिन्होंने बचपन से सीखी हैं, तो उन्हीं को हम मातृभाषा यानी मदर टंग बोलते हैं। तो अब पंडित कहते हैं मुझे इतनी सारी भाषाएं आती हैं, मैं उतनी जल्दी जल्दी बोलूँगा उन भाषाओं को कि आप समझ ही नहीं पाओगे कि मेरी जो मातृभाषा है वो कौन सी है। क्योंकि आपको पता है मातृभाषा जो हमारी होती है उसे हम अच्छी तरीके से बोल पाते हैं, लेकिन ये जो पंडित थे वो सारी भाषाओं को ही अच्छे तरीके से बोल पाएंगे, तो हम कैसे समझ पाएंगे कि उनकी मदर टंग कैसी है, कौन सी है। ही चैलेंज एवरीबॉडी, उन्होंने सबको क्या दिया, चैलेंज। चैलेंज का मतलब होता है चुनौती दी। उन्होंने कहा कि मेरी मातृभाषा कोई भी पहचान कर दिखा दे, मैं ऐसे चुनौती देता हूँ। उन्होंने सारे दरबारियों से कहा और राजा से कहा। अब देखिए यहाँ पर जो नए नए शब्द हमने सीखे हैं इन्हें यहाँ पर ही लिख दिया गया है, इनको अभी हम पढ़ लेते हैं। मदर टंग, मदर टंग का मतलब होता है मातृभाषा जो हमने बचपन से सीखी हो। चैलेंज, चैलेंज का मतलब होता है चुनौती देना। टिकल्ड, टिकल्ड का मतलब होता है, ये जो टिकल्ड और इरिटेटेड है ये दोनों शब्द अभी आप आगे कहानी पढ़ेंगे तब आएंगे। टिकल्ड का मतलब होता है गुदगुदी करना और इरिटेटेड का मतलब होता है जब हमें गुस्सा आ जाती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं इरिटेटेड। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, कहानी में क्या होगा।
The court to name his mother tongue. When everyone failed, the challenge was taken by the Birbal. तो अब सब राजा जो पंडित जी थे उनकी मातृभाषा को देखने लगे, सोचने लगे कौन सी होगी, क्योंकि जो पंडित थे वो तो हर भाषा को इतनी अच्छी तरीके से बोल पाते हैं, अब मातृभाषा कौन सी है कोई समझ ही नहीं पा रहा था। तो जब सारे लोग अपना उन्होंने कह दिया कि हम हार गए, हम नहीं बता पा रहे, तो ये जो चुनौती थी वो बीरबल को दी गई। बीरबल से बोला गया कि बीरबल आप देखिए, पहचानिए इनकी मातृभाषा कौन सी है। तो बीरबल ने कह दिया ठीक है हम पहचान लेंगे। That night Birbal went quietly to the pandit's room when he was asleep. जब रात हो गई तो जो बीरबल जी थे वो गए पंडित जी के कमरे में जहाँ पर वो सो रहे थे पंडित, ठीक है। तो बीरबल जैसे ही कमरे में जाते हैं, he whispered into the pandit's ear and tickled it with a feather. Whispered का मतलब होता है कुछ बोलना, धीरे धीरे बोलना, और पंडित ईयर का मतलब होता है कान, ठीक है। तो बीरबल जैसे ही दरवाजे के अंदर गए, कमरे के अंदर गए, तो बीरबल ने धीरे से कुछ बोला पंडित के कानों के अंदर। एंड टिकल्ड, टिकल्ड का मतलब होता है गुदगुदी करना, विद इट अ फेदर। और पंडित जी के गुदगुदी करी एक पंख से, जैसा आप देख पा रहे हैं पंख होते हैं ना, इनसे गुदगुदी कर दी बी-, बीरबल ने पंडित के, और कानों में कुछ हल्का सा बोल दिया, ठीक है। अब वो तो सो रहे थे, तो अगर आपके साथ कोई आपकी गुदगुदी करे सोते समय तो आपको डिस्टर्ब होगा ना बच्चों। तो the pandit half awake cried out suddenly and shouted out words in his mother tongue. तो पंडित को बहुत गुस्सा आ गया क्योंकि वो सो रहे थे, और सडनली उसी समय उन्होंने चिल्लाया, अपने शब्द बोले बीरबल से अपनी मदर टंग में, यानी अपनी मातृभाषा में उन्होंने शब्द बोले। क्योंकि क्या होता है बच्चों, अगर कोई आपको परेशान करता है, आप किसी परेशानी में होते हैं, मुश्किल में होते हैं, तो आपके मुंह से क्या निकल जाती है, आपकी मातृभाषा निकल जाती है, है ना। जैसे अगर हम पूरे दिन बोलें इंग्लिश इंग्लिश ही बोलें, लेकिन हमारी मातृभाषा हो hindi, हमने बचपन से hindi सीखी है, तो मैं, अ, हर जगह इंग्लिश इंग्लिश बोलूँ, उसके बाद जब कोई मुझ, मैं परेशानी में आ जाऊँ, जब कोई मेरे गुदगुदी करे तो मुंह से क्या निकलेगा, हमारे मातृभाषा ही तो निकलेगी, hindi ही निकल जाएगी कि अरे गुदगुदी क्यों कर रहे हो या कुछ भी, hindi में ही तो निकलेगा। तो जब भी हम परेशानी में होते हैं ना, तो हमारी मुंह से मातृभाषा ही निकल जाती है, वही भाषा निकल जाती है जो हमने बचपन से सीखी है, है ना। तो जो बीरबल थे वो कोर्ट में आते हैं। Birbal come to the court the next day and told everyone that the pandit's mother tongue was Telugu. तो जो पंडित थे उनके मुंह से भी उनकी मातृभाषा निकल गई परेशानी में जब उनकी गुदगुदी की जा रही थी। तो बीरबल अब फिर कोर्ट में आए अगले दिन और उन्होंने बोला कि जो पंडित जी हैं उनकी जो मातृभाषा है वो है तेलुगु, ठीक है। तो क्योंकि बीरबल को पता चल गया तो उन्होंने बोल दिया कि तेलुगु है। The pandit was surprised and accepted the truth. तो पंडित बड़े घबरा गए, मतलब, अ, अचंभे में पड़ गए। सरप्राइज का मतलब होता है अचंभे में पड़ जाना। अचंभे में पड़ गए और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट का मतलब होता है मान लिया ट्रुथ को, ट्रुथ मतलब सच को। तो ये जो थे पंडित जी वो बड़े आश्चर्य में पड़ गए, लेकिन उन्होंने फिर लास्ट में बोल दिया कि हाँ यही मेरी मातृभाषा है। King Akbar then asked Birbal how did you find the truth. तो किंग जो अकबर जी थे, अकबर जो राजा थे, उन्होंने बीरबल से पूछा कि आपको कैसे पता चला, आपको कैसे पता चला है पंडित जी की मातृभाषा तेलुगु है, क्योंकि पंडित जी तो हर भाषा को इतनी अच्छी तरीके से बोलते हैं। तो बीरबल ने आंसर, यानी बीरबल ने जवाब दिया, in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. तो बीरबल ने जवाब दिया जब भी वो कोई भी किसी भी परेशानी में होता है तो वो अपनी मातृभाषा ही बोलता है, उसके मुंह से निकल जाती है उसकी मातृभाषा जो उसने बचपन से सीखी है। He also told the king how he had gone to the pandit's room at night to find out the truth. और बीरबल ने राजा को ये भी बताया कि वो कैसे रात को पंडित के कमरे में गए थे सच को जानने, ठीक है, मातृभाषा को जानने, उन्होंने गुदगुदी कैसे की, ये सब उन्होंने, बीरबल ने राजा को बता दिया। तो ये थी हमारी स्टोरी और इसमें अकबर बीरबल की बहुत प्यारी सी कहानी थी और adapted, adapted from Akbar and Birbal stories. तो आई होप आपको समझ आई होगी, कैसी लगी आपको एक कहानी, आई होप समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.